अजेद देवगन ने आज तक नहीं देखी है काजोल की डीडियल जै वज़े किसी को नहीं मालूम काजोल की फिल्म दिलवाले दो लहनिया ले जाएंगे दर्शकों को काफी पसंद आई थी इस फिल्म ने कई सारे रिकॉर्ड्स बनाए भी हैं और तोड़े भी हैं शारोखान और काजोल की जोड़ी ने इस फिल्म से बड़ा नाम और मुकाम हासिल किया खुद काजोल स्वीकारती है कि इसी फिल्म को देखने के बाद कई कपल ने ठीक वैसे ही शादी का मन बनाया था लेकिन कम लोगों को ही इस बात की जानकारी होगी कि अजे देवगन जो की रियल लाइफ में सिमरन के राज्यानी काजोल के पती हैं उन्होंने आज तक दिल्वाले दुलहनिया ले जाएंगे नहीं देखी है जी हाँ आपको यह बात जानकर हैरानी होगी लेकिन काजोल ने हाल ही में जागरन.com से बाचीत के दोरान यह बात स्वीकारी है कि यह सच है कि अजे देवगन ने आज तक मेरी कई फिल्में देखी हैं लेकिन उन्होंने दिल्वाले दुलहनिया नहीं देखी है काजोल कहती है कि वे खुद हैरान है कि इतनी बार कोशिशों के बावजूद वे अजे को वे फिल्म दिखाने के लिए मना नहीं पाई है काजोल कहती हैं कि मैं चाहती हूँ कि कभी मेरा और अजय का साथ में इंटर्वियू हो तो उनसे यह सवाल पूछा जाए क्योंकि वे मुझे तो बताने से रहे अब तक मैंने कई बार उनसे पूछा है तो वे कहते हैं कि है कोई कारण लेकिन नहीं बताऊंगा मैं भी इस सवाल का जवाब चाहती हूँ काजोल आगे कहती हैं कि वे चाहती हैं कि अजय के साथ अगर उनकी कोई फिल्म आए तो फिल्म बिल्कुल दमदार स्क्रिप्ट वाली हो ना कि बिल्कुल आम चुंकि दोनों की जोड़ी कामियाब रही है और दर्शक उन्हें अच्छी फिल्मों के साथ देखना चाहते हैं बता दें कि काजोल की फिल्म हेलिकॉप्टर इला जल्द ही रिलीज होने वाली है काजोल ने कहा कि उनके शारोखान या अदित्या चोप्रा के कारण यह फिल्म इस तर तक नहीं गई बल्कि यह फिल्म दर्शकों के कारण इस तर पर बन कर पहुँची है उन्होंने इस फिल्म से जुड़े कई किस्से लोगों से भी सुने हुए है ऐसे ही एक किस्से के बारे में बताते हुए उन्होंने कहा कि एक प्रेमी जोडे ने कहा था कि इस फिल्म को देखने के बाद उन्होंने शादी करने का नर्डलिया और उन्होंने उनके बच्चों को भी यह फिल्म दिखाई ऐसा इस फिल्म का प्रभाव है काजोल ने कहा कि ऐसे में इस फिल्म को लेकर दुबारा बनाना असंभव होगा